Hello friends, welcome back to my channel Swati Arya. आज इस वीडियो में ढाबा स्टाइल mix veg की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब मैंने वेजिस में यहाँ पर फूल गोभी, गाजर, आलू और शिमला मिर्च लिया हुआ है। मैंने यहाँ पर फूल गोभी और शिमला मिर्च को मोटा मोटा ही काटा है, जैसे ढाबा स्टाइल मोटा मोटा काटा जाता है। अब इसे हम एक दो बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में तीन बड़ा चम्मच मैंने ऑयल डाला है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम सारे वेजेस डाल देंगे और इसे मिक्स करेंगे। जब वेजेस में ऑयल अच्छे से कोट हो जाएगा, फिर यहाँ पर मैं एक छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, इसे मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स हो गया है ये। अब इसे हम ढककर पकाएंगे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर। बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि सब्ज़ी जले ना। अब देखिए सब्ज़ी अच्छे से फ्राई हो गई है। अब चेक करेंगे इसे हम, सब्ज़ी अच्छे से दब रही है, मतलब पक गई है सब्ज़ी। अब इसे हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अब यहाँ पर मैंने दो ऑनियन, चार गार्लिक और दो ग्रीन चिली लिए, इसे भी हम चॉपर में चॉप कर लेंगे। ऐसा बारीक बारीक चॉप करना है। अब यहाँ पर दो लाल टमाटर ले रही हूँ, इसे मोटा मोटा काटना है, इसलिए मैं इसे हाथ से कट कर रही हूँ, क्योंकि ढाबे स्टाइल में इस तरह से मोटा मोटा टमाटर ही अच्छा लगता है। टमाटर कट गए हैं। अब एक पैन में तीन चम्मच ऑयल और दिया है, उस पर मैंने हींग डाला है और दो तेज पत्ते डाले हैं। थोड़ा सा सरसों के दाने डालेंगे, आधा छोटे चम्मच जीरा डालेंगे। अच्छे से क्रिकल हो जाएगा। उसके बाद हम ये ऑनियन डाल देंगे चॉप किया हुआ। अब यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसे भी कद्दूकस करके डाल देंगे इसमें। इसे मिक्स करेंगे।
अब प्याज का कलर चेंज हो गया है, हल्का ब्राउन हो गया है। अब यहाँ पर एक कटोरी हरा मटर डाल देंगे, इसे मिक्स करेंगे। इसे हम ढककर पकाएंगे ताकि मटर अच्छे से फूट जाएगी, पक जाएगी मटर। देखिए मटर अच्छे से पक गई है। अब ये टमाटर डाल देंगे हम, इसे भी मिक्स करेंगे। थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। ध्यान से डालना है क्योंकि हम वेजेस में भी डाल चुके हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ढककर। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। आधा कप पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। देखिए पानी अच्छे से उबल गया है। अब मसाले डालेंगे। यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। यहाँ पर धनिया को मैंने ऐसे दरदरा पीसा हुआ है और एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाला है। ये होममेड गरम मसाला है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आधा कप पानी और डालेंगे ताकि मसाला हमारा जले ना। इसे मिक्स करेंगे। इसे भी हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे ढककर पकाएंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएंगे। और देखिए मसाले अच्छे से पक गए हैं, ऑयल ऊपर आ गया है। मिक्स करेंगे। अब इसमें वेजेस डालेंगे जिसे हमने पहले फ्राई किया था। इसे मिक्स कर लेंगे मसालों में ताकि सारे मसाले वेजेस में आ जाएं। और देखिए कितनी अच्छी लग रही है सब्जी, कलरफुल और सो टेस्टी, बहुत ही अच्छी सब्जी है ये ढाबा स्टाइल। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे एक बार और हम ढककर पकाएंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए वेजिस में। और देखिए सारे मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो गए हैं। और देखिए आप देख सकते हैं एक एक वेजिस हमारी कितने अच्छे से पकी हुई है, खिली खिली बनी हुई है।
बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनी है ये mix veg. जितने अच्छे देखने में लग रही है उससे कहीं ज़्यादा खाने में टेस्टी है। अब यहाँ पर मैं गैस को कर दूँगी बंद। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you watching for my video. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।